Future continuous tense, फ़ेल मुस्तक़बिल जारिया। This tense is used to talk about an actions which will be in progress at a time in the future. ये Tense कब यूज़ होता है? ये Tense हम तब यूज़ करते हैं जब कोई काम या कोई एक्टिविटी फ्यूचर में कंटिन्यू हो, तो तब हम ये Tense यूज़ कर सकते हैं।
Future continuous tense में सेंटेंस स्ट्रक्चर देखें। सबसे पहले हमारे पास है affirmative sentence means positive sentence. Positive sentence का सेंटेंस स्ट्रक्चर किस तरह होगा? पॉजिटिव सेंटेंस में सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, इसके बाद शैल बी या will be लगेगा। आई और वी के साथ शैल बी, बाकी जितने भी सिंगुलर या प्लूरल हैं सबके साथ will be लगेगा। इसके बाद फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G यानी present participle I N G form लगेगी। इसके बाद आखिर में ऑब्जेक्ट आएगा। नेक्स्ट हमारे पास है नेगेटिव सेंटेंस। नेगेटिव सेंटेंस में सेंटेंस स्ट्रक्चर किस तरह होगा? सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, इसके बाद शैल not या will not लगेगा, इसके बाद बी लगेगा, इसके बाद प्रेजेंट पार्टिसिपल यानी I N G form लगेगी, इसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा। आखिर में हमारे पास है इंट्रोगेटिव सेंटेंस। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में सबसे पहले शैल या विल लगेगा, इसके बाद सब्जेक्ट आएगा, इसके बाद प्रेजेंट पार्टिसिपल यानी I N G form लगेगी और आखिर में ऑब्जेक्ट आएगा। उर्दू जुमले की अगर बात करें तो हमें कैसे पता चलेगा कि ये जुमला future continuous tense में है? देखें, अगर किसी भी जुमले के आखिर में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे आ जाए तो वो future continuous tense में होगा वो जुमला। हेल्पिंग वर्ब इस Tense में क्या लगेगा? शैल बी या will be. आई और वी के साथ शैल बी, बाकी जितने भी सिंगुलर हैं या प्लूरल हैं जितने भी हैं, I, you, he, you, we, they, he, she, it जितने भी हैं सबके साथ will be आएगा। और वर्ब की कौन सी फॉर्म लगेगी? First form plus I N G, I N G form जिसको हम प्रेजेंट पार्टिसिपल भी कहते हैं, I N G form लगेगी। Future continuous tense के एग्जांपल्स देखें। सबसे पहले हमारे पास है affirmative sentence, she will be going to America next Monday. वो अगले मंडे को अमेरिका जा रही होगी। नेक्स्ट हमारे पास है negative sentence, they will not be playing in the park in the evening. वो शाम को पार्क में नहीं खेल रहे होंगे। और आखिर में हमारे पास है interrogative sentence, when will you be coming to my home. आप मेरे घर कब आ रहे होंगे। नेक्स्ट एग्जांपल्स देखें, they will be listening to music. वो म्यूज़िक सुन रहे होंगे।
नेक्स्ट है negative sentence, I shall not be eating fruit, मैं फल नहीं खा रही होंगी। और आखिर में है interrogative sentence, will she not be driving her car, क्या वो अपनी कार नहीं चला रही होगी।